हाई डेवलपर्स, सो प्रोजेक्ट के इस पार्ट के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि प्रोडक्ट को किस तरीके से अपडेट कर सकते हैं विद एपीआई। सो, पहले मैं एक बार के लिए यूआई दिखा देता हूँ आप लोगों को। आपको ध्यान होगा लास्ट के दो पार्ट के अंदर हम लोगों ने प्रोडक्ट को अपडेट करने की यूआई रेडी करी और बाद में यहाँ पे डाटा को प्रीफिल करवाया। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ भी चेंज करा, जैसे कि आपने प्राइस के अंदर, मोबाइल के कलर के अंदर, नेम में कुछ भी चेंज करा और उसके बाद में अपडेट प्रोडक्ट पे क्लिक करोगे ना तो हमारा ये प्रोडक्ट अपडेट हो जाएगा। और जैसे ही उसके बाद में आप लोग लिस्ट के ऊपर आओगे तो ये अपडेटेड इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिखेगी। ऑलराइट, सो पॉइंट्स देख लेते हैं। इसके तीन छोटे छोटे पॉइंट रहेंगे। सबसे पहले हम लोग एक सर्विस फंक्शन बनाएंगे एपीआई को कॉल करने के लिए। बाद में उस सर्विस फंक्शन को हम लोग कंपोनेंट डॉट टीएस वाली फाइल के अंदर कॉल करेंगे और जैसे ही हमारा एपीआई रिस्पॉन्स करेगी उसके बाद में हम लोग अपडेट प्रोडक्ट के लिए मैसेज दिखाएंगे और टेस्ट करेंगे प्रॉपरली प्रोडक्ट अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। सो स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट के साथ में और हमारी सर्विस वाली फाइल के अंदर जाते हैं। सो, मैं यहाँ पे product service dot T S file के अंदर जाऊँगा और यहाँ पे एक और फंक्शन बनाऊंगा। इसका मैं यहाँ पे नाम रख देता हूँ अपडेट प्रोडक्ट, और इसके अंदर ना हमारे पास इंफॉर्मेशन भी आएगी। सो इंफॉर्मेशन क्या रहेगी हमारे पास, कंप्लीट प्रोडक्ट आएगा इसके अंदर। उसके अंदर प्रोडक्ट की आईडी, नेम, उसका डिस्क्रिप्शन, कलर वगैरह सब कुछ आएगा। जो अपडेटेड इन्फॉर्मेशन होगी वो अपडेटेड हो जाएगी, जो पुराने जैसी सेम इन्फॉर्मेशन रहेगी वो वैसे की वैसी स्टोर हो जाएगी। सो, हमारे पास यहाँ पे प्रोडक्ट आ गया और ये प्रोडक्ट का टाइप क्या रहेगा, इस प्रोडक्ट का टाइप रहेगा यहाँ पे प्रोडक्ट। आपको ध्यान होगा ये वाला प्रोडक्ट हम लोगों ने डाटा टाइप के अंदर डिफाइन कर रखा है, यहाँ पे देख सकते हो आप, ठीक है, इंटरफेस बना रखा है हमारा। सो, इसके अंदर आपको यहाँ पे सिंपली लिखना है प्रोडक्ट, और ये कोई एरे नहीं रहेगा, जस्ट एक सिंपल प्रोडक्ट रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पे कॉल करोगे एपीआई को this dot H T T P, जैसे हम लोग हम लोगों ने पहले एपीआई कॉल कर रखे हैं सेम उसी तरीके से। चाहो तो आप जो ये वाला गेट प्रोडक्ट है ना, इसको एक बार के लिए यहाँ पे पोस्ट भी कर पेस्ट भी कर सकते हो, बट कुछ चेंज करने पड़ेंगे। जैसे कि आपने यहाँ पे कर दिया पुट, यहाँ पे पुट मेथड यूज होगा, और पुट मेथड यूज होने के बाद में ना ये बेसिकली एक यूआरएल के साथ साथ में कुछ डाटा भी लेगा, और डाटा हमारा क्या रहेगा, जो सिंपल आपका प्रोडक्ट आया हुआ ना ये वाला, इसको हम लोग एज ए डाटा पास कर देंगे यहाँ पे एज ए सेकंड पैरामीटर, ठीक है। और यहाँ पे जो आईडी रहेगी ये सिंपल आईडी नहीं रहेगी, बिकॉज यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली कोई आईडी नहीं पास करेंगे, यहाँ पे हम लोग पास करेंगे product dot ID and that's it. हमारा यहाँ पे एपीआई को इंटीग्रेशन वाला काम खत्म हुआ, इससे हमारी एपीआई कॉल हो जाएगी। अब ये जो फंक्शन है ना, ये हमें कंपोनेंट वाली फाइल के अंदर कॉल करना है। सो मैं यहाँ पे यहाँ पे आता हूँ अपडेट प्रोडक्ट के टीएस फाइल के अंदर यहाँ पे, और उसको इंपोर्ट भी करना है मुझे। जो अच्छा सर्विस पहले से इंपोर्ट हो रखी है, उसकी मेरे कोई दिक्कत नहीं है। सो, एक बार के लिए हम क्या करते हैं, डाटा को प्रिंट करवा के देख लेते हैं कि डाटा में मिल क्या रहा है। कंसोल डॉट वॉन डाटा प्रिंट करूंगा कि क्या जो हम लोग डाटा को अपडेट करेंगे वो हमें मिल भी रहा है कि नहीं मिल रहा है। यहाँ पे आते हैं, और यहाँ पे मान लो जो फाइव थाउज़ेंड डॉलर था, मैंने इसको सिक्स फिफ्टी डॉलर कर दिया। और जैसे मैं यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करूँगा, ओके मैंने यहाँ पे कंसोल नहीं कर रखा, कंसोल इस सबको हटा दूंगा यहाँ से, अपडेट पे क्लिक करूँगा और ये चेक करता हूँ कि मुझे क्या मिल रहा है। आप देख सकते हो जो अपडेटेड प्राइस है मुझे वो मिल रहा है। अगर अब ब्लैक की जगह पे वाइट कर दूंगा और इसको मैं बाद में चेक करूँगा तो मुझे ये भी कलर भी वाइट मिल रहा है, ठीक है। तो जो भी हम लोग इंफॉर्मेशन अपडेट कर रहे हैं वो हमें यहाँ पे आराम से मिल रही है, इसके अंदर हमें कोई दिक्कत नहीं है। ऑलराइट, सो अब आपको क्या करना है, जो ये डाटा है ना ये एनी टाइप का नहीं है, ये हमारा किस टाइप का है, प्रोडक्ट टाइप का, ठीक है, बिकॉज प्रोडक्ट है ना, और प्रोडक्ट आपको पता है कि हम लोग कहाँ डिफाइन कर चुके हैं, प्रोडक्ट डाटा टाइप के अंदर यहाँ पे इंटरफेस बना चुके हैं। ऑलराइट, ये टाइप स्क्रिप्ट की चीज़ होती है, इसको भूलना मत, ये इंपॉर्टेंट होती है। अगर हर जगह पे एनी लगा के चलोगे ना तो काम तो चल जाएगा, बट जब एक्चुअल प्रोजेक्ट करोगे तो वहाँ पे लोग एनी यूज़ नहीं करते हैं, वो अच्छी चीज़ नहीं होती है एनी यूज़ करना। ऑलराइट, सो इसके बाद में हम लोग यहाँ पे आ, क्या करेंगे कि जो हमें यहाँ पे डाटा मिल रहा है इसको हम लोग एपीआई के अंदर पास कर सकते हैं। सो यहाँ पे लिखूंगा this dot product dot update product, ठीक है, इसके अंदर हमारा डाटा चला जाएगा जो अपडेटेड डाटा होगा। उसके बाद में डॉट सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब के अंदर हमें एक कॉल बैक फंक्शन के अंदर डाटा मिलता है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, डाटा तो हमने पहले डिफाइन कर रखा है, रिजल्ट कर देता हूँ, ठीक है। और इसके बाद में हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपल लिखेंगे इफ अगर हमारे पास रिजल्ट में कुछ मिल रहा है, ये नल नहीं है, तो उसके बाद में दिस डॉट, अच्छा एक प्रोडक्ट मैसेज के लिए भी हम लोग एक यहाँ पे क्या करते हैं, फ्लैग ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख लेता हूँ प्रोडक्ट मैसेज, बाय डिफॉल्ट ये अनडिफाइंड रह सकता है एंड इसके अंदर स्ट्रिंग टाइप का डाटा भी आ सकता है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, दिस डॉट प्रोडक्ट मैसेज, इसके अंदर हम लोग कुछ मैसेज डाल सकते हैं, let's say product has updated, ठीक है। और जैसे हमारा ये वाला रिजल्ट आएगा उसके बाद में उसके दो तीन सेकंड के बाद में आप चाहो तो यहाँ पे उस मैसेज को ब्लैंक भी करवा सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ this dot not this dot set time out लिख लेते हैं, सेट टाइम आउट, और सेट टाइम आउट के अंदर हम लोग एक कॉल बैक फंक्शन पास करेंगे। इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, दिस डॉट प्रोडक्ट डेटा होगा ना, प्रोडक्ट प्रोडक्ट मैसेज होगा, उसको मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, अनडिफाइन, ठीक है। और जो टाइम रहेगा ये तीन सेकंड तक रहेगा, तो हमने थ्री थाउजेंड मिली सेकंड दे दिए यहाँ पे। परफेक्ट, ये सब ठीक है। अब मेरे हिसाब से प्रॉपर काम करना चाहिए, बट जो प्रोडक्ट मैसेज है ये हमें कहीं दिखाना भी पड़ेगा, राइट। सो वापस आते हैं हम लोग यहाँ पे, और सबसे ऊपर एच वन टैग के जस्ट नीचे एक पी टैग ले लेते हैं, यहाँ पे मैसेज दिखा सकते हैं हम लोग। थोड़ा सा इसको कलरफुल भी दिखाना है, तो कलरफुल दिखाने के लिए हम लोगों ने क्लास बनाई हुई है, आपको ध्यान होगा स्टाइल के अंदर, वो थी error P message, message P करके थी, इसको हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे सिंपली लिखूंगा class message dot P. अब देखते हैं कुछ अपडेट करके कि प्रॉपरली अपडेट अपडेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। लेट्स से मैं इसका प्राइस अपडेट कर देता हूँ फोर नाइन नाइन और जैसे मैं अपडेट पे क्लिक करूँगा तो देख सकते हैं कि हमें यहाँ पे मिल गया एरर। रीज़न बीइंग जो आईडी थी वो हमें कुछ नहीं मिली, यहाँ पे अनडिफाइंड मिला। सो लेट मी चेक कि ऐसा क्यों हुआ। इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, स्टाइल की हमें ज़रूरत नहीं है, एक्स्ट्रा फाइल्स को मैं बंद कर देता हूँ। ऑल राइट, और इसके अंदर मैं एक बार के लिए प्रोडक्ट को कंसोल करवा लेता हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे डीबगर लगा के भी काम कर सकते हो, बट जो बिगिनर्स होते हैं उनको डीबगर लगाने में दिक्कत होती है, तो इसलिए मैं डायरेक्टली यहाँ पे प्रोडक्ट का एक कंसोल लगा रहा हूँ, ठीक है। सो मैं फिर से फोर नाइन नाइन करूँगा। लास्ट टाइम हमारी एपीआई फेल हो गई थी। एंड जैसे मैं यहाँ पे देखता हूँ कि यहाँ पे मुझे क्या मिला, एक्चुअली ना यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे प्रोडक्ट की आईडी नहीं है, राइट, क्योंकि इस फॉर्म से उसने नेम उठा लिया, नेम हमें मिल गया यहाँ पे, इमेज उठा ली, ठीक है, डिस्क्रिप्शन, कलर, कैटेगरी, प्राइस वगैरह सब उठा लिया, बट इसके अंदर आईडी नहीं थी। इसी वजह से जो हमारी आईडी थी ना वो गई भी अनडिफाइंड है। यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आईडी अनडिफाइंड गई है हमारी। यार मैं हेडर में जाता हूँ, यहाँ पे देखो अनडिफाइंड गया है, ठीक है। सो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वापस से हम लोग आते हैं प्रोडक्ट के ऊपर और एक छोटी सी चीज़ में हमें चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे जो डेटा है ना इसके अंदर हम लोग आईडी फोर्सफुली पुश कर देंगे। कैसे पुश कर देंगे ये मैं आपको दिखाता हूँ। सो, सबसे पहले आपको यहाँ पे चेक करना है इफ अगर हमारे पास जो ये प्रोडक्ट डेटा है ना, प्रोडक्ट डेटा, तो इसके अंदर हम लोगों ने पूरा प्रोडक्ट का डेटा लिया हुआ है, इसके अंदर आईडी भी है हमारे पास बिकॉज ये हमने एपीआई से लिया था, राइट। सो इसके अंदर चेक करेंगे अगर ये ट्रू है तो, अगर ये ट्रू है तो, बट ये ऐसे चेक नहीं होगा, ये होगा दिस डॉट प्रोडक्ट डेटा, ठीक है। अगर ये ट्रू है तो क्या करेंगे हम लोग, data dot I D equal to product data dot I D, ठीक है, चलेगा। ऑलराइट, सो अब एक बार के लिए फिर से देख लेते हैं। इस बार तो मुझे लगता है कि अपडेट ही हो जाएगा, कंसोल में भी प्रॉपर आएगा और अपडेट भी हो जाना चाहिए, कुछ ऐसी कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। तो मैं यहाँ पे फिर से लिखता हूँ फोर नाइन नाइन और अपडेट पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैंने अपडेट करा, आप यहाँ पे देख सकते हो प्रोडक्ट हैज़ अपडेटेड और तीन सेकंड बाद में वो गायब भी हो गया। थोड़ा सा इसका स्टाइल फिक्स कर लेते हैं हम लोग। जो हमारा यहाँ पे प्रोडक्ट अपडेट क्लास है ना, इसका टेक्स्ट लाइन सेंटर कर देते हैं, ठीक है। एंड इसके अंदर जो एच वन टैग रहेगा उसको भी थोड़ा चिक चिक उसको भी थोड़ा फिक्स करेंगे, बट अभी के लिए एक बार के लिए ये तो कर देते हैं। Style dot C S S इसमें कुछ नहीं है अभी के लिए। सो जो हमारी ये वाली क्लास है इसमें text align centre, after that इसके अंदर जो एच वन टैग है उसको हम लोग कर सकते हैं कलर ब्लू बुलेट।
ऑलराइट, सो अच्छा, अब इसके बाद में हमने लास्ट, लास्ट में अपडेट कर दिया था। आप चेक करते हैं लिस्ट के अंदर क्या ये अपडेट हो चुका है। आप देख सकते हो 499 अपडेट हो चुका है। अब मान लो इसमें कुछ और अपडेट करना चाहते हो, 451 ए लिखना चाहते हो इसका नाम, एंड सैमसंग का एस कैपिटल करना चाहते हो। उसके बाद में इसका प्राइस भी आप लिखना चाहते हो कि ए आ गया तो कुछ नया मॉडल आ गया 551, ठीक है, कुछ प्राइस भी अपडेट करा। जैसे यहाँ पे क्लिक करा तो यहाँ पे आ गया प्रोडक्ट हैज अपडेटेड। चाहो तो इसको रीडायरेक्ट भी करवा सकते हो लिस्ट वाले पेज के ऊपर, राइट, बट वो मैं करवाऊंगा नहीं। यहाँ पे देख सकते हो इन्फॉर्मेशन अपडेट हो चुकी है, वो मैं इसलिए नहीं करवा रहा बिकॉज आप मुझे बताओ कि किस तरीके से इसको हम लोग रीडायरेक्ट कर सकते हैं कुछ भी चेंज करने के बाद में। एप्पल का जो प्रोडक्ट है इसके अंदर भी मैं लेट से वन डॉलर का लिख देता हूँ अभी के लिए। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँ, 3 सेकंड बाद में जैसे ही ये यहाँ से मैसेज गायब होता है, क्या करना पड़ेगा हमें कि ये वाला जो पेज है ये रीडायरेक्ट हो जाए लिस्टिंग के ऊपर और अपडेटेड इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे दिख जाए। वैसे अभी दिख भी रही है बट स्टिल, रीडायरेक्ट हो, अपने आप हमें क्लिक करने की जरूरत ना पड़े। सो, ये आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर। And thank you so much for watching this video. अपने फीडबैक शेयर करना मत भूलना कमेंट सेक्शन के अंदर, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, एंड इससे मुझे सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। Thank you guys so much.